रिश्वतखोर अधिकारियों को एसीबी से कौन बचा रहा है? बड़ा सवाल है कि Rajasthan में दर्जनों की संख्या में अफसर रिटायर हो रहे हैं ऐसे जिनके ऊपर एसीबी के मुकदमे दर्ज हैं और उनके विभाग यानी कि उनके उच्च अफसर अनुमति नहीं दे रहे हैं अभियोजन चलाने की। क्या ये जो खेल है वो नीचे से ऊपर चलता है? ऊपर के जो अफसर या जिम्मेदार अनुमति नहीं दे रहे हैं, क्या उनकी मिलीभगत है या नहीं? क्या कायदे हैं कि कबूतर मारे जाते हैं और बाज बचाए जाते हैं? आईएएस आईपीएस रिटायर होते जाते हैं और छोटे पटवारी कांस्टेबल पकड़ के मैसेज देने की कोशिश करती है सरकारें, चाहे वो पंजे के निशान के साथ हो या कमल के निशान के साथ। Rajasthan में ऐसा ही खेल चलता रहा है, अभी भी वैसा ही चल रहा है और इस पर आज बात करेंगे। नमस्कार, मैं प्रदीप हूं, आप thinq 360 देख रहे हैं। गलत नहीं होगा अगर ये कह दूं कि रिश्वत लेते रंगे हाथ पकड़े जाने वाले आईएएस, आईपीएस और आरपीएस अफसरों को उनके विभाग के मुखिया ही जेल जाने से बचा रहे हैं। मुकदमा चलाने वाली फाइलें संबंधित विभागों और उच्च अधिकारियों ने अपने पास दबा रखी है। संख्या साढ़े चार सौ से अधिक है, यानी आप 10 20 50 मत मान लीजिए। कहा जा रहा है कि भ्रष्ट अफसरों की फाइल बना के तीन महीने का एक टाइम पीरियड दिया है मुख्य सचिव ने और कहा है कि रिटायर कीजिए जबरदस्ती। लेकिन यह उतन उस, उस आदेश में जितनी उम्मीद जगाता है उतनी ही शर्म पैदा करता है। यह साढ़े चार सौ से अधिक अफसरों का आंकड़ा जिनके ऊपर या कर्मचारियों का आंकड़ा जिनके ऊपर मुकदमे चलाए जाने की स्वीकृति मातहत जो है उनके एसीबी के अधिकारी उनके खिलाफ चलाने के लिए अपने वरिष्ठ अधिकारियों से अनुमति मांग रहे हैं उन विभागों के, लेकिन कुछ जूं नहीं रेंग रही कानों पे। एसीबी भी मुकदमा दर्ज करने से ज्यादा कुछ कर नहीं पाई है। ऐसे में कभी भारत भर में भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई करके एक बड़े प्रतिमान गढ़ने वाली एसीबी, उसकी स्थिति बयां की एसीबी से रिटायर हुए डीजीबीएल सोनी ने। और उसके बाद जब आज दैनिक भास्कर की रिपोर्ट पढ़ें जिसमें वो कहते हैं कि पड़ताल में दो-दो करोड़ की रिश्वत लेते पकड़े गए अफसर भी अभियोजन स्वीकृति के चलते बच रहे हैं। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो जो है रिश्वत, पद का दुरुपयोग और आय से अधिक संपत्ति वाले मामलों में कार्रवाई कर, करता है। और बीते कुछ दिनों में 19 अफसर जो है रिटायर हो गए जिनके ऊपर मामला चल रहा है रंगे हाथ रिश्वत लेने वाला, पद के दुरुपयोग का या आय से अधिक संपत्ति का।
तो एक काली कमाई की शिकायतों पर एक्शन लेती है एसीबी, ट्रैप से पहले मांग का सत्यापन और तमाम चीजें, एविडेंस, व्यक्ति पिसता है जिसका काम है, और वो पूरी ऑफिसर बिरादरी में अगर वो ठेकेदार हैं या अगर वो ऐसा व्यक्ति है जिसका सरकारी सिस्टम से लगातार राब्ता पड़ता है, वो ब्लैक लिस्टेड खुद व्यक्ति हो जाता है कि उससे दूर रहना है। ऐसे में लोग भ्रष्टाचार को स्वीकारोक्ति जैसी चीजों की ओर जाने लगे हैं। और अगर सरकारी मामलों में देखें तो बिना अभियोजन स्वीकृति के एसीबी जो है वो अधिकारी या कर्मचारी के खिलाफ चालान पेश करके ट्रायल शुरू कर सकता है या नहीं कर सकता, बड़ा सवाल है। कैसे करे ये जो है चालान पेश करके ट्रायल कैसे शुरू करे, सबसे बड़ी बात है। तो यह लोग जो है जैसे कि करीब साढ़े चार सौ मामले ऐसे हैं जिनमें आला अधिकारी अभियोजन स्वीकृति की फाइलें दबा के बैठे हैं और ऐसे में 19 अफसर अब तक रिटायर हो चुके हैं और भी हो सकते हैं। मुझे याद है सिरोही के कलेक्टर रहे गिरिराज सिंह का मामला, एक दशक के आसपास उन्हें अभियोजन स्वीकृति उनके खिलाफ नहीं चलाने दी गई। प्रमोशन पाता रहा बंदा, रिटायर हो गया, पेंशन पा रहा है। अब सरकार भले ये कह रही हो कि एक हजार चौसठ पे डायल करके कोई भी भ्रष्टाचार की शिकायत करे और पारदर्शी सिस्टम का नारा और उस नारे की अनुगूंज के लिए सैकड़ों हजारों करोड़ों रुपए खर्च किए जाते हैं, लेकिन हकीकत क्या है वो ये बयान होती है। अगर अपन देखें कि भूविज्ञान विभाग उदयपुर में नियुक्त Devishankar Maru और निदेशक और पंकज गहलोत अतिरिक्त निदेशक का मामला 23 मई 2019 में केस दर्ज हुआ पद के दुरुपयोग का। दो साल तक एसीबी ने मुकदमा चलाने की अनुमति नहीं मांगी। इसके बाद दो साल बाद एक पत्र लिख के खनिज विभाग को पत्र लिख के अभियोजन की स्वीकृति मांगी गई। अब फिर एक दो तीन पत्र लिखे जा रहे हैं, लेकिन खनिज एवं भू विभाग के अफसरों ने अनुमति नहीं दी। इस बीच दोनों अधिकारी रिटायर हो गए। ऐसा एक दो नहीं दर्जनों केस हैं। अगर अपन 2010 में प्रतिनियुक्ति पर भीलवाड़ा जिला परिषद में सहायक अभियंता और हरिबख्श पंचायत समिति सुहाना में जो कार्यरत इनका मामला देखें, घनश्याम डाड व Kanhaiyalal का, तो इसमें भी पद के दुरुपयोग का केस दर्ज होता है। ये अफसर दोनों पदोन्नत होते रहे, बाद में रिटायर हो गए, अभियोजन स्वीकृति नहीं मिली, एसीबी कोई कार्रवाई नहीं कर सकी। तो Rajasthan में चल क्या रहा है? क्या वाकई में सरकारें चाहती हैं कि अफसर, हमने देखा कई आईएएस जेल गए थे लेकिन अभी नौकरियां कर रहे हैं, अफसर ऑर्डर चला रहे हैं, तमाम चीजें हैं कि एसीबी के दूसरे जो मामले हैं जो चर्चित हैं, जिसमें एक कलेक्टर रिश्वत लेते पकड़ा गया और बाद में अभियोजन स्वीकृति के इंतजार में उस पे जो आरोप हैं वो फाइलों में दबके ही रह गया। तो ये एक बड़ा सवाल खड़ा होता है कि क्या वाकई में सरकारें जो है वो रिश्वत या भ्रष्टाचार को कम करना चाहती है या बड़ी मछलियों को छोड़ देगी और छोटी जो है वो, जैसा मैं कहता हूं अक्सर कि बाज बच जाएंगे और कबूतर मारे जाएंगे। अलवर के पूर्व कलेक्टर नन्नूमल पहाड़िया का मैं जिक्र कर रहा था। 2022 में 5 लाख की रिश्वत के मामले में अरेस्ट हुआ। उसके साथ आरएस अशोक सांखला और एक दलाल भी पकड़ा गया। उस पर कंस्ट्रक्शन कंपनी से मासिक बंदी के रूप में रिश्वत मांगने का आरोप लगाया। अब दोनों को करीब 2 महीने बाद हाईकोर्ट से जमानत मिली, सवा दो महीने बाद, और आज तक इनको अभियोजन स्वीकृति नहीं है आईएएस के खिलाफ। क्या सरकारें साबित करना चाहती हैं? और यह ढिलाई जो है, जैसे कहते हैं ना जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड, जितना डिले न्याय में जितनी देरी होगी, और यही सरकारी तंत्र को एक मजबूत आधार प्रदान करते हैं। अगर दूसरे केस में बात करें कि 2 करोड़ की रिश्वत के मामले में गिरफ्तार हुई एडिशनल एसपी दिव्या मित्तल का केस देखें, यही स्थिति, और यह काफी हाई प्रोफाइल मामला रहा था। एसओजी ने एनडीपीएस का मामला भी दर्ज किया, आपराधिक मिलीभगत का केस भी दर्ज हुआ था। न केवल पीसी एक्ट का मामला था, इसके अलावा यह मामला खासा बड़ा था और पूछताछ में दिव्या ने राशि ऊपर तक देने की बात भी कही, लेकिन इस चर्चित मामले में एक साल बाद भी अभियोजन स्वीकृति नहीं मिली है। यह केवल घटनाओं का दोहराव नहीं है, यह बानगी है सरकारी तंत्र में बैठे लोगों की मंशा की कि Rajasthan को किस तरह से नोच के खाया जा रहा है, चाहे वो कंस्ट्रक्शन वाले मामले में, चाहे खनिज के मामले में, हमारी संपदा को किस तरीके से। इसके अलावा अगर अपन देखें कि बांदीकुई एसडीएम पिंकी मीणा का केस शादी से कुछ ही दिनों पहले पकड़ी गई थी 10 लाख, दौसा एसडीएम पुष्कर मित्तल 5 लाख की रिश्वत लेते पकड़े गए थे। तो यह जो लोग हैं यह भी आराम से नौकरी कर रहे हैं क्योंकि एसीबी को अभी तक अभियोजन स्वीकृति नहीं मिली है। तो हमें खुश नहीं होना चाहिए कि कोई भी सरकार हो जो दावा कर रही है और लोगों से वादा करती है कि अगर हम सत्ता में आ रहे हैं तो हम निश्चित तौर पर भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। लग नहीं रहा Rajasthan में जिस तरीके से अफसर रिटायर हो रहे हैं और इस तरीके से अभियोजन स्वीकृतियां नहीं मिल रही हैं। अगर अपन बात करें 2020 में एसओजी और एटीएस के एडिशनल डीजी अनिल पालीवाल के नाम पे 2 करोड़ रुपए की रिश्वत मांगने वाले सत्यपाल मिड्डा एडिशनल एसपी का सस्पेंड हुए। अब 2021 से अभियोजन स्वीकृति मांगी जा रही है।
और बड़ी चीज है कि इसमें विभागों के उच्च अधिकारी नहीं, एसीबी खुद जो हैं वो भी कोई जो है वो कोई दूध की धुली नजर नहीं आती अगर आंकड़ों को या मामलों को देखें। कुछ अफसरों को छोड़ दें तो बाकी स्थिति एक जैसी ही लगती है। दो साल पहले दस लाख की रिश्वत लेते गिरफ्तार हुए जलदाय विभाग के चीफ इंजीनियर मनीष बेनीवाल पहले भी भ्रष्टाचार के मामलों में लिप्त पाए गए थे। 2016 में ही एसीबी ने उनके खिलाफ पद के दुरुपयोग को लेकर केस दर्ज किया। उन पर टेंडर में तय राशि से पांच गुना अधिक राशि का भुगतान करने का आरोप लगा, लेकिन जांच अधिकारी श्रवण कुमार ने इस मामले में सालों तक कोई कार्रवाई नहीं की। विभाग ने जरूर दोषी मानते हुए, आरोपी मानते हुए मनीष बेनीवाल को सस्पेंड कर दिया, लेकिन जांच अधिकारी ने आरोप ही साबित नहीं माने। यहां तक कि जांच अधिकारी जो श्रवण कुमार है उसने विशेषज्ञों की राय को भी ठुकरा दिया। तत्कालीन एसीबी डीजी जो बीएल सोनी ने जब इस मामले को देखा तो उन्होंने श्रवण कुमार को एसीबी से हटाने के आदेश दिए थे। तो बड़ी चीज है क्योंकि एसीबी के अधिकांश जो अफसर हैं या सभी अफसर जो है वो पुलिस से ही आते हैं। पहले पुलिस में थे और अब वो एसीबी में काम कर रहे हैं। तो 2013 में तीन पुलिस निरीक्षकों का मामला है कि एसीबी कह रही है कि साहब इनके ऊपर मामला चलाना है, लेकिन पुलिस अनुमति नहीं दे रही। तो दोनों विभागों के बीच समन्वय भी नजर नहीं आता कि एक ही वर्दी वाले लोग, ये भी पुलिस हैं और वो भी पुलिस हैं जो कि भ्रष्टाचार निरोधन का काम कर रही हैं, दोनों के बीच किस तरह की खाई नजर आती है। तो यह कुल मिला के Rajasthan में एक ऐसी स्थिति है कि भ्रष्टाचार जो है वो एक, एक, एक अवसर बन रहा है और उस अवसर में न केवल आ, किसी विभाग के अफसर बल्कि सभी विभागों के अफसर अपने मातहतों के खिलाफ अनुमति नहीं दे रहे हैं। और ऐसे में बड़ा सवाल है कि अगर सरकार ये सोच रही है कि पद का दुरुपयोग करने वाले, भ्रष्टाचार करने वालों को घर भेजा जाएगा, तो अगर उन्हें उनके ऊपर आपराधिक मुकदमे नहीं चलते और उन्होंने इतने पैसे कमा लिए हैं कि उनको अब सरकारी काम की अनुमति, आ, सरकारी काम की ज़रूरत नहीं है, तो वो तो घर जाके भी खुश होंगे। सरकार मैसेज क्या देना चाहती है? तो जैसे कि ये साढ़े चार सौ केस पेंडिंग है, उसमें पंचायत राज विभाग अकेले में पंचानवे केस हैं, दूसरे में स्वायत्त शासन विभाग है। ये दोनों विभाग है जहाँ पैसा सबसे ज़्यादा आता है। पुलिस विभाग के अट्ठारह हैं, मेडिकल डिपार्टमेंट के तेरह हैं, सार्वजनिक निर्माण विभाग के बाईस हैं, कार्मिक विभाग के तिरपन हैं। कार्मिक विभाग जिसमें R S, I S, I P S आते हैं।
तो यह इस तरह की पेंडेंसी पब्लिक डीलिंग वाले विभागों की ज़्यादा है, जहां डेवलपमेंट के लिए पैसा बहुत आता है। आपको क्या लगता है Rajasthan में सरकारें क्या वाकई में जिस तरह से मैनिफेस्टो में भ्रष्टाचार नियंत्रण की बात कह रहा है और Rajasthan में जिस तरह से कार्रवाई हो रही है उसमें केंद्रीय सतर्कता आयोग चिंता जता चुका है कि Rajasthan में ये जो चल रहा है ये ठीक नहीं है, और आप इस मामले को क्या मानते हैं हमें कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।